नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। नवरात्र में कलश स्थापना की बहुत बड़ा महत्व है। अक्सर आप नवरात्र के पहले दिन कलश की स्थापना करते हैं, किसी योग्य पंडित को बुलवाते हैं और फिर आप कलश की स्थापना करवाते हैं। मैं आपको एक सबसे आसान तरीका बताऊंगा जिस तरीके से आप कलश की स्थापना बहुत आसानी से अपने घर में कर सकते हैं, जिसमें किसी पंडित को भी बुलवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कलश की स्थापना आखिर क्यों करते हैं, कलश स्थापना के लिए क्या सामग्री की जरूरत पड़ती है और कैसे करनी है कलश की स्थापना। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको कलश स्थापना की सबसे आसान विधि बताएंगे, जिस विधि का इस्तेमाल करके आप किसी भी पूजा में नवरात्र के साथ साथ किसी अन्य पूजा में भी कलश की स्थापना बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि कलश स्थापना आखिर क्यों की जाती है। देखिए, कलश स्थापना को घट स्थापना भी कहा जाता है। कलश स्थापना से मां दुर्गा का आवाहन किया जाता है और शक्ति की इस देवी का Navratri से पहले वंदना से देवी मां घरों में विराजमान रहकर अपनी कृपा बरसाती है, ऐसी मान्यता है। तो कलश के स्थापना में आप मां दुर्गा का आवाहन करके उनको अपने घर में स्थापित होने की प्रार्थना करते हैं ताकि वो आपके घर में विराजमान होकर आप पर कृपा बरसाती रहे। अब हम आपको बताते हैं कि कलश स्थापना की क्या है सामग्री। देखिए, कलश स्थापना के लिए सबसे पहले आपको मिट्टी का एक पात्र लेना है। इसके साथ साथ लाल रंग का आसन, जौ, कलश के नीचे रखने के लिए मिट्टी, कलश, मौली, लौंग, कपूर, रौली, साबुत सुपारी, चावल, अशोक या आम के पांच पत्ते, नारियल, चुनरी, सिंदूर, फल फूल तथा माता का श्रृंगार और फूलों की माला की आवश्यकता पड़ती है। तो कलश स्थापना से पहले इन चीज़ों को आपको एकत्रित कर लेना है। अब हम आपको बताते हैं कि कलश स्थापना की सबसे सामान्य विधि क्या है। ये सबसे अचूक और सामान्य विधि है। इससे आप कलश की स्थापना बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो करना क्या है आपको, नवरात्र के पहले दिन नहाकर मंदिर की सफाई करें, फिर जमीन पर माता की चौकी लगाएं। सबसे पहले भगवान गणेश का नाम लें, मां दुर्गा के नाम की अखंड ज्योत जलाएं और मिट्टी के पात्र में मिट्टी डालें, उसमें जौ के बीज भी डाल दें। कलश या लोटे पर मौली बांधे और उस पर स्वास्तिक बनाएं। इसके बाद आपको क्या करना है, लोटे जिसे हम कलश भी कहते हैं पर कुछ बूंद गंगाजल डालकर उसमें दूब, साबुत सुपारी, अक्षत और सवा रुपया डाल दें।
अब कलश के ऊपर आम या अशोक के पांच पत्ते लगाएं और नारियल को लाल चुनरी में लपेटकर उसके ऊपर रख दें। अब इस कलश को जौ वाले मिट्टी के पात्र के बीचों बीच रख दें। अब माता के सामने व्रत का संकल्प लें और इस तरह से आप पूजा की शुरुआत कर सकते हैं। तो मैंने आज आपको बताया कि कलश स्थापना की जो सबसे सामान्य विधि है वो विधि क्या है। इस विधि को अपना करके आप निश्चित रूप से अपने घर में किसी अन्य पूजा में नवरात्र के साथ साथ कलश की स्थापना कर सकते हैं। इसमें आपको किसी पंडित की सहायता लेने की भी जरूरत नहीं है। आप इस तरह से कलश की स्थापना कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी अपने घर में खुद से कलश की स्थापना कर सकेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।